घर तो फाइनल हो गया। करंट ओनर मार्केट प्राइस से थर्टी परसेंट डिस्काउंट देने वाला है।
अरे, वो इतने कम प्राइस में बेचने के लिए रेडी कैसे हो गया? प्रॉपर्टी पे एनकम्ब्रेंस तो नहीं है ना?
इनकम्ब्रेंस ये क्या होता है?
एनकम्ब्रेंस मीन्स किसी थर्ड पार्टी द्वारा प्रॉपर्टी पर किसी भी तरह के क्लेम्स, राइट्स, इंटरेस्ट या चार्ज होना। अगर ओनर ने अपनी प्रॉपर्टी गिरवी रखी है या कोई टैक्स या लोन पेंडिंग रखा है या फिर प्रॉपर्टी पे कोई लीगल इशू चल रहा है तो ओनर अपने प्रॉपर्टी के पेंडिंग ड्यूज क्लियर किए बिना उसे बेच नहीं सकता। एनकम्ब्रेंसेस दो टाइप्स के होते हैं, फाइनेंशियल जैसे कि property tax, loans, lease etcetera और नॉन फाइनेंशियल जैसे कि legal issue, deeds, wills etcetera. Encumbrance certificate द्वारा हम ये चेक कर सकते हैं कि प्रॉपर्टी पर कोई थर्ड पार्टी द्वारा क्लेम तो नहीं है। इसमें रजिस्ट्रार के पास registered property related transaction details provide किए जाते हैं, जैसे किसी थर्ड पार्टी से प्रॉपर्टी पर लोन लेना और उसका अग्रीमेंट रजिस्ट्रार द्वारा रजिस्टर ना करना। हमें प्रॉपर्टी खरीदते, बेचते या उसके लिए लोन अप्लाई करते वक्त इस सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ती है। एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए आप कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं जिस पर कोर्ट केस चलने के बावजूद ओनर प्रॉपर्टी धोखे से बेचने के लिए ये बात आपसे छुपा रहा है, तो आपको Encumbrance Certificate द्वारा ये बात तुरंत पता चल सकती है। प्रॉपर्टी ओनर्स को हर साल कई तरह के टैक्सेस भरने पड़ते हैं। अगर आपने ये टैक्स पिछले पाँच साल से नहीं भरा हो तो जब तक आप ये भुगतान नहीं करते तब तक अथॉरिटीज का आपके प्रॉपर्टी पर अधिकार बन जाता है। आपको ऐसे प्रॉपर्टीज बेचने से पहले सारे टैक्सेस भरने पड़ते हैं। नहीं समझे? चलो एक और एग्जाम्पल देती हूँ। एक घर है जिसके पेपर्स पर ओनर बड़ा भाई है और छोटा भाई कोर्ट में केस करता है कि उनके फादर ने वो घर दोनों भाइयों के नाम पर खरीदा था, पर बड़े भाई ने चीटिंग करके सब कुछ अपने नाम पर करवा लिया। जब तक कोर्ट इस केस का फैसला नहीं सुनाती तब तक प्रॉपर्टी पर बड़े भाई के राइट्स पर भी एक क्वेश्चन मार्क रहेगा। Encumbrance Certificate के लिए आप रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी के लोकल रजिस्ट्रार ऑफिस में अप्लाई कर सकते हैं या स्टेट के रजिस्ट्रेशन एंड स्टैम्प्स डिपार्टमेंट के वेबसाइट पर ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं।